चलिए pasta बनाते हैं। सबसे पहले हम pasta को बॉईल करेंगे। यहाँ पे मैंने पैन में 5 कप वाटर लिया है और मैं pasta 1 कप यूज़ कर रही हूँ। pasta और वाटर का आपने जो रेशो है 1:5 रखना है। जब पानी बॉईल हो जाएगा फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून ऑयल। ऑयल हम इस वजह से ऐड कर रहे हैं ताकि जो pasta है वो आपस में चिपके ना। अब हम इसमें pasta को ऐड कर देंगे और इसको चला लेंगे। अब हमने pasta को लगभग 7 से 8 मिनट तक बॉईल करना है। फ्लेम हमने मीडियम रखनी है। फिर हम अपने pasta को चेक करेंगे। 8 मिनट हो चुके हैं। मैं pasta आपको चेक करके दिखाती हूँ। ऐसे आपने एक pasta निकाल लेना है और नाइफ से इसको कट करके देखना है। ईज़िली कट हो रहा है ये, तो आपका pasta रेडी है। फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और pasta को हम स्ट्रेन कर लेंगे। स्ट्रेन करने के बाद इसके ऊपर मैं नॉर्मल वाटर डाल दूंगी ताकि जो इसकी प्रोसेसिंग है वो रुक जाए, pasta ओवर कुक ना हो। अब हम अपनी वेजेस रेडी करेंगे। इसके लिए एक पैन में हम लेंगे 1 टेबलस्पून ऑयल। ऑयल को हम गरम करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन। लगभग 7 to 8 cloves लहसुन की मैंने ऐड की है यहाँ पे। इसको थोड़ा चला लेंगे हम। लगभग 1 मिनट के लिए इसको हमने पकाना है और फ्लेम को हमने मीडियम कर देना है। अब हम इसमें अपनी वेजीज ऐड करेंगे। एक स्मॉल अनियन मैंने यूज़ किया है, 1 टेबलस्पून शिमला मिर्च यूज़ की है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। वेजिटेबल्स को हमने ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। 2 से 3 मिनट तक आपको इसको पकाना है।
देखिए ऐसे जब हो जाए तब इसमें हम ऐड कर देंगे कॉर्न, जो मैंने पहले से बॉईल कर लिए थे। 1 टेबलस्पून कॉर्न ऐड किए हैं। आप ब्रोकली भी ऐड कर सकते हैं इसमें, कैरेट भी ऐड कर सकते हैं, जो आपका मन करे। रेडी है हमारा बस ये वेजिटेबल्स। अब हम white sauce रेडी करेंगे। White sauce के लिए एक पैन में मैंने लिया है 3 टीस्पून ऑयल। ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं आप, बटर भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल को हम गरम कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे 2 to 3 teaspoon मैदा। अगर आपको ज़्यादा white sauce पसंद है तो आप 3 टीस्पून डाल सकते हो। अगर आपको कम खानी है तो आप 2 टीस्पून डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पे 2 टीस्पून यूज़ की है। और फ्लेम को आपने बिल्कुल ही स्लो रखना है। इसको ज़्यादा आपको पकाना नहीं है, मीन्स इसको आपने रेड कलर नहीं करना है इसका। थोड़ा 2-3 मिनट इसको आपने पका लेना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो चला जाए। इसके बाद हम इसमें अब ऐड करेंगे मिल्क। विस्कर की मदद से आपको इसको विस्क करते रहना है ताकि इसमें कोई लम्स ना पड़े। मिल्क को आपने धीरे धीरे ही ऐड करना है, एक साथ नहीं ऐड करना, नहीं तो लम्स पड़ जाएंगे इसमें। जो मिल्क है यहाँ पे आपको रूम टेम्परेचर पे यूज़ करना है, ठंडा मिल्क यूज़ नहीं करना आपको। बाकी बचा मिल्क भी मैं ऐड कर दूँगी और अच्छे से इसको हम विस्क कर लेंगे। लगभग 2-3 मिनट के लिए आपको इसको ऐसे ही पका लेना है। देखिए ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए आपको। अब मैं इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी। सॉल्ट ऐड किया है मैंने half teaspoon, red chilli flakes 1/4 teaspoon, pepper powder 1/4 teaspoon, dhaniya powder 1/4 teaspoon. आपके पास सीजनिंग नहीं है तो आप धनिया पाउडर ऐड कर लीजिए। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम अपनी जो वेजेस थी वो ऐड कर देंगे।
एक बार और मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें pasta ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको और 1 से 2 मिनट तक इसको हम थोड़ा पका लेंगे। मुझे ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो मैं इसमें रेड चिल्ली पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। तो आपका मन है, आप स्पाइसी खाते हो तो आप रेड चिल्ली पाउडर भी ऐड कर सकते हो। मैंने 1/4 टीस्पून red chilli powder last में ऐड किया है और अच्छे से इसको मैंने मिक्स कर लिया है। बस रेडी है ये हमारा। प्लेट में निकाल लेते हैं इसको। देखिए कितना अच्छा pasta बना है हमारा, यम्मी। अगर आपका आपने बाद में खाना है, आपका pasta पड़ा है, तो आप उसमें थोड़ा दूध ऐड कर लीजिए, तो आपका फिर ग्रेवी जो थिक है वो थिन हो जाएगी। ऊपर से मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं। देखिए पास से कैसा लग रहा है। आप भी घर पे बनाइए, एंजॉय करिए। Thank you.